हेलो एरिवन गर्ल्स वेलकम बाक टोवी चानल मैं आज आपके साथ शूर करने वाली हूँ ब्लाउस की कुछ लटकन डिजाइन ब्लाउस दिखने में बहुती कुछ सूरत लगता है जब आप उसमें टेजल का यूज करते हैं जैसे कि प्लें साडी में कमल का लूग देता है टेजल वाला ब्लाउस स्टाइलिश लूप के लिए महिला ब्लाउस पहनना पसंद करती है चाहिए हो शादी हो या पार्टी हो लेकि भीना टेजल की ब्लाउस अधुरे लगते हैं आजकल सभी गर्ल्स और लेगिस ब्लाउस में टेजल का यूज कर रहे हैं और अपने ब्लाउस को और जादा ब्यूटिफिल और स्टाइलिश बना रहे हैं इसलिए आजकल जादा तर ब्लाउस में टेजल का इस्तमाल किया जाता है मार्केट में आपको कही तरह के टेजल मिल जाएंगे आपको हमेज़ा अपने बॉलाउज की कलर के एक्डरोडिंग है बॉलाउज के लिए टेजल लेना चाहिए जिसे के आपका बॉलाउज बहुत सुंदर लगेगा बहुत सरी डिजाइन से वीडियो में आप वीडियो से भी हिल्प ले सकते प्लेम ब्लाउज में टेजल लगाने से ब्लाउज और खुपसुरत लगता है विशेश रूप से एक साधरन साड़ी को अद्बुत लूप देने के लिए टेजल एक अच्छा विकल्प है अगर आप कुछ ट्रेंडी की तलाश में है तो आपको ब्लाउज को यूनिट टाइप के टेजल का यूज करके ब्लाउज को और ज़्यादा ब्यूटिफुल बनाने चाहिए इन दिनों टेजल का फैशन ट्रेंडिंग में है क्योंकि उनकी समक प्राकृतिक होती है जिसमें कि अगर आप मोती वाले टेजल लगाते है तो उसमें बहुत ज़्यादा समक होती है दिखने में भी वो बहुत स्टाइलिश लगते है विशेश रूप से शादी की साड़ी के लिए अगर आप मोती वाले टेजल का यूज़ करते हैं तो आपके लुप में चार्चा लग सकते हैं विशे टेजल को चुनते समय उसके रंग पर जादा ध्यान देना चाहिए अपने ब्लाउस के समय रंग का टेजल चुनना नहीं चाहिए जादा तर महला क्या करती है गोल्ड कलर की टेजल का इस्तमाल करती है जो की हर ब्लाउस के साथ सूट नहीं होदा अधिक स्टोन वाले वर्क वाले टेजल पुरानी जमानी के लगते हैं जिससे की साड़ी का लुक खराब हो सकता है अतिरिक्त बड़े टेजल ब्लाउस में नहीं लगाने चाहिए इससे आपका ब्लाउस और जादा बड़ा दिखता है आप चाहे तो मल्टी कलर में भी टेजल का यूज़ करके अपने ब्लाउस और अपने लुक को स्टाइलिज बना सकते चाहे तो आप वीडियो से भी हेल्प ले सकती वीडियो में सभी लेटेस्ट और ट्रेंडिंग डिजाइन ये जिसकी हेल्प से आप अपने लुक को और ज्यादा स्टाइलिश बना सकती वीडियो पसंद आती तो लाइक कर वीजियो चानल को भी सब्सक्राइब कर देज़ता कि एसी वीडियो की लेटस्ट और न्यू नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे थांक सो माच